यह लाब कभी किसी को नहीं देती है, ना कभी हमारे हरियाना हो या भारत हो, भारत में चार माँ हैं, एक माँ धर्ती, एक माँ देश, एक माँ पैदा करने वाली और एक गव माता, चार माँ हैं, चारों माँ को ना ये धर्ती हमारी खतम करने को आ चुके हैं, कुछ बिजनस मैनों को फायदा कोचाने के लिए हमारी धर्ती तक चीनने लगे हुए हैं, उसके बाद अगर गव माता की बात करें, गव माता के नाम पे हजारों हजारों करोड रुपे के घुटा लेकिन आज भी वही गवू माता 500-500 किलो प्लास्टिक खाके उनके पेट में से निकाला जाता है और वो बाद में बच भी नहीं पाती हो मर जाती है क्योंकि उनको खाने चारा खाने की आदत बंद हो जाती है एक माता भारत माता आज भारत माता पे वे इतने बड़े इन करवाए गए पुल्मामा जैसी घटनाएं करवाई गई तैबत तरीके से अब बची जन्नी जन्नी भी हम 1974 से वेट कर रहे हैं आरक्षन में आने का एक और जुमला दे दिया बीजेपी ने बला क्या करेंगे नई संसद में जाना था तो कुछ और नहीं तो एक काम करो एक श काड़े 9 साल हो गए आपको पीम बने हुए आज तक महिला की याद नहीं आई आज तक आपको जन्नी की याद नहीं आई आपने एक जुमला छोड़ना था कि हम यह करेंगे कब करोगे दो आप 24 में हमें अरक्षन दो आप हमें OBC को आरक्षन महिला को एड करो उसमें कब प इंतजार में हैं उन्हीं सोच वात्र सवर पता नहीं और कितना इंतजार हमें करना पड़ेगा क्योंकि कब जातिक अद्गना होगी कब जाके महिलां को आरक्षन मिलेगा मालूम नहीं यह वह पार्टी है जिसने कहा था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और यह बात भी हर हर्याना के पानीपत में कही गए थी तो मैं एक बात बताना चाओंगी हर्याना वह रजय है जहां पर हर रोद्शकूल बंद और भी और गॉसकूल मेर कर दिये उपर 4000 से उपर स्कूल अबे बंद करने जारी असरकार वो लड़कियों के हैं सारे के सारे तो ना बेटी पड़ेगी और बेटी तो बच तो रही ही कहा है बेटी रोडों पे लड़ रही है आके ना इज़त बची हुई है कभी पानीपत में गैंग रेप होता है लोग घर में गुस की 26 पार्टियां सब ने इस बिल का स्वागत किया है और सब ने इस बिल के लिए वोट किया है और हम तो आज नहीं देखिए इंडिया का ही सबसे बड़ा घटक दल है कॉंग्रेस कॉंग्रेस ने ये कई साल पहले ये प्रपोस कर दिया था और अगर आप बात करें हमारी प पवार साब ही थे जिन्नोंने महराष्ट्रा में पंचायती इलेक्षिन तक में महिलाओं को अरक्षन दिया था तो वो मानिये पवार साब हैं और अगर आप बात करें मानिये पवार साब का महिलाओं के लिए तो वो मानिये पवार साब थे जब वो डिफेंस मिनिस्टर थे तो महिलाओं को defense में kota तक उन्होंने दिया था तो उनकी सोच को तो सलाम है जितना महिलाओं के लिए उन्होंने काम किया है काभिले तारिफ है और मैं चाहती हूं करने को उन्हों से सीखना चूया यह इक ही बात कहना चाहती हूं युवा हो बुजुर्ग हो जो भी हो मेरी मातर शक्ती हो ये जुमले बाजों की सरकार है इन जुमलों से बच जाओ यहाँ पे एक परधान मंतरी देश का परधान मंतरी नहीं है एक पार्टी का परधान मंतरी है आपको तै करना है आपको देश के लिए परधान मंतरी बुज़ूर्ग प्रेशान है, मीडियम क्लास प्रेशान है, सब तो एक दो चार बिजनसमैन को छोड़ के हर किसी के तो ये पीछे लगे हुए हर किसी को खतम करने पे तुले हुए हैं, ये एक तानाशा की तरफ जा रहे हैं, एक आदमी है जो अपनी तानाशाही चलाना चाह